स्री शिवाईन नमस्तूब्यम दर्शा को कैसे हूँ आसा गरते हैं कि आप सब स्वस्तेम सुरक्षित होंगे प्रिया दर्शा को पवित्र फालगुन महा के भुद्वार का अपने एक विशेस महतो होता है और वैसे भी भुद्वार का दिन भगवान स्री गनेजी को समर्पित होता है कहा गया है कि भुद्वार के दिन भगवान स्री गनेजी की पूजा आराधना करने से कुंडली में भुद्ध की इस्तिती मजबूत होती है और साथी ही साथ भुद्ध इतना मजबूत होता है और भुद्ध के साथ साथी व्यक्ति का चंद्र और गुरू भी मजबूत होता है कहा गया है कि जिस व्यक्ति का भुद्ध मजबूत होता है उस व्यक्ति की जीवन में आरे ही सभी समश्या दूर होती है साथी व्यक्ति के व्यापार से समझित जो समझिया होती हैं वे भी दूर होती हैं ऐसे में दर्सकों आज हम आप लोगों को फालकुन महा की आठ फरवरी और साथी बुद्वार की दिन का जो उपाई बताने जा रहे हैं ये है उपाई घर की बर्खत के लिए और साथ ही घर की सोक समरद्दी एवं ये घर की तमाम जो भी नकारत्मक एनरजी है नेगिटिव एनरजी है उसको दूर करेगा साथ ही घर में पोजिटिव एनरजी यानि की सकारत्मक एनरजी का निवार करेगा तो इस उपाई को आप स्री शिवाई नमस्तुव्यम जरू लिख दे, प्रिद्रसको, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं, और इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो इस छोटे सी जानकारी को छोटे सी उपाई को अपने मित्र बंदों तक शेर जरू करें, ताकि आप आपके मित्र का दिन पढ़ रहा है, बहुत ही अच्छा दिन है, साथ ही दोस्तों, ये भी कहा गया है कि जो भगवान स्री गनेश जी हैं, इन्हें मा लक्ष्मी का मानस पुत्र कहा जाता है, जैसा कि आप सभी ने कई बार कई तस्वीरों में, कई परतिमाओं में माता लक्ष्मी के साथ साथ भगवान गनेश जी को अविशे देखा होगा, इसलिए क्योंकि माता लक्ष्मी का मानस पुत्र गनेश जी को कहा गया है, तो दोस्तों ये भी कहा जाता है, कि जिस व्यक्ति के उपर भगवान स्री गनेश जी की अगर महीमा आसिरवाद पून रूप से हो, तो उस व् लोग इशुपाई को शाम के समय करे, और होज सकी तो चार बजे से पहले यानि कि पर्दोस के समय करे, आप लोगों के ज्यादा कुछ नहीं करना है, एक लोटा जल लेना है, उसी के साथ ही आपको, आपकी घर में अगर तुलसी का पोदा है, तो तुलसी का एक पत्ता लान दे, उसके बाद में जो इलाइची है, उसे भी आप लोग मातलक्ष्मी के सिमन करते हो, उसे लोटे में डाल दे, और फिर उस लोटे के आप लोग एक लाल धागा बांदे, अपने घर से, और उसके बाद में आप उस लोटे को ले जाईए, और आपके घर के आसपास कोई भी मंदिर हो, तो उस मंदिर में आप लोग उस लोटे को ले जाकर मंदिर की चोखट पर, उस लोटे के पानी से आप लोग छीटे मारिये चोखट पर, और उसके बाद में मंदिर से बाहर निकल कर मंदिर की चोखट पर उस पानी को डाल दीजिए, यानि कि मंदिर का जहां मुख्य द्वार हो उस पर उस पानी को डाल दीजिए क्या हागया है कि इस उपाई को करने से घर की बर्खत होती है घर में जो नेगीटिव एनर्जी होती है वे दूर होती है साथी व्यक्ति का भुद्ध मजबूत होता है जो हरी इलाइची से आप लोगों की शुपाई को करना है क्योंकि बुद्धवार के दिन हरी चीजों का विशेस में तो होता है तो आप को इस शुपाई को ओशे करना है और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जोरू किजेगा मिलते हैं अगली वीडियो में धन्यवाद